हलो दोस्तों तो आजकल कि इस कोवीट के चलते बहुत सारे लोग ही अभी जॉब ढूंड रहे है और अगर आप एक B firm या M firm graduate हो तो I am sure कि a pharmacovigilance job is surely in your job searching list और हो भी क्यों ना pharmacovigilance in the recent years has been a very lucrative career option for a lot of people it is mainly because of two reasons एक तो यह कि इस सेक्टर का जो career growth है वो बहुत ही जदा हाई रहता है आप कुछी महीने के अंदर आप कुछी साल के अंदर बहुत ही जदा पैसा कमा सकते हो इस job करके और तो और इस सेक्टर का जो recruiting companies होते है वो बहुत बढ़े-बढ़े IT companies होते है जैसे TCS, Wipro, Cognizant यह सब बड़े-बड़े companies में आपको नौकरी पाने का चांस रहता है इन फार्मकमजिलन सेक्टर अब यह companies में घुसने के लिए आपको आपके skill और knowledge आपको showcase करना पड़ेगा उनके aptitude tests, उनके technical tests और तो और most importantly उनके interviews में ताकि आप उनके interviews क्रैक कर सको और यह job आप ले सको लेकिन एक high chance रहता है कि आप लोग को पता नहीं होता कि interview में कौनसे कौनसे questions आपसे पूछा जा सकता है तो इसलिए आज का यह वीडियो है, आज के इस वीडियो में हम 10 ऐसे topmost important job interview questions पढ़ेंगे, जानेंगे, जो अगर आप अच्छे से जान लेते हो, अगर आप उनसे फार्मकोविजिलन्स जॉब के लिए जा सकतो confidently और आपका जो चांस रहता है एक फार्मकोविजिलन्स जॉब करने का वह बहुत ही ज्यादा बर जाता है, इस questions have been provided by साहिल सिद्धी की जिन्होंने already हमारे साथ एक वीडियो बना चुके है about फार्मकोविजिलन्स, आप चाहो करते हो और में और एक चीज़ आप जितने सारे ओडियन्स अभी देख रहे हो आपसे दरकास्त है कि आप लास्त तक इस वीडियो के एंड तक आप जरूर रहे जाना हमारा एक इंपोर्टन अनॉंस्मेंट है जो कि आपके लिए ही बहुत ही हेल्फुल होने वाला होगा तो हमारा जो पहला विजिलेंस यह और यहाँ पर स्कृमा को जैने के बाद बहुत सारे एक एफेक्स करता है इवन आफ्टर पासिंग एवरी टेस्ट कभी-कभी कुछ ना कुछ एडवस एफेक्स शो कर सकता है तो उसी के बारे में एक फार्मा को विजिलेंस ऑफिसर को पहले एक information collect करना पड़ता है from healthcare providers and patients उसके बाद उसको monitor करना पड़ता है और आगे जाके उसके बारे में detailed research करना पड़ता है यही पूरा काम होता है एक pharma को vigilance officer का और तो और यह pharma vigilance का definition है वो यही सब करने का science को का जाता है next हमारा जो question है वो यही है कि what is the minimum criterion required for a valid case according to WHO तो एक valid case होने के लिए क्या-क्या minimum criterion होना चाहिए तो number one an identifiable reporter number two an identifiable patient number three a suspect product and number four an adverse drug event तो यह चार अगर criteria fulfill होता है तो ही एक case को valid case माना जाएगा valid case बोला जाएगा according to WHO next हमाना जो question है वो बहुत ही simple question है ये बहुत ही ज्यादा important question है what is adverse drug event अब मैं अगर आपको यह थोड़ा सा simplify करके समझाओ तो यह ही है कि अगर आप एक दवाई लेते हो और अगर आपका एक ऐसा कुछ effect आता है जो इसका side effect भी नहीं है और इसका direct effect तो है ही नहीं तो वो effect को हम adverse drug effect कहेंगे बहुत लोग के लिए adverse drug effect और जो side effect है वो almost same है लेकिन तोड़ा सा different है side effect जो होता है वो directly वो drug therapy के लिए होता है लेकिन in this case of adverse drug event यह नहीं होने बाला होगा और fourth question is when do you consider an event to be serious तो कब एक event को हम serious event मान सकते हैं तो आप screen पर देख सकते हैं यहां पे छे conditions दिया हुआ है अगर कोई भी condition एक particular event के साथ associated होता है तो ही उस event को हम serious event मान के चलेंगे हमारा जो fifth question है वो यही है कि name the regulatory bodies in USA, UK, Japan and India USA का जो regulatory body है वो है US FDA that is United States Food and Drug Administration, UK का European Medicines Agency, Japan का Ministry of Health, Labour and Welfare and India का CDSCO Central Drug Standard Control Organization हमारा जो next question है वो यह है कि what is volume 9A अब volume 9A का जो formal definition है वो तो आप screen पर देखी सकते हो लेकिन अगर मैं इसको simplify करके आप बताओ तो यही है कि volume 9A में आप एक pharmacovigilance job में जाने के बाद जो भी काम करोगे वो जो भी guidelines आपको follow करना परेगा जो भी rules आपको follow करना परेगा वो सारे rules is volume 9A में दिया रहेगा It is kind of a rule book for pharmacovigilance people Our seventh question is when do you consider a case to be medically confirmed एक केस को हम medically confirmed तभी बताएंगे जब उसमें at least one एक ऐसा event रहेगा जिसको कोई एक healthcare professional ने confirm यह report किया होगा अब यहाँ पर एक note है कि healthcare professional बोलने से हम किन लोगों को समझाना चाहते है A healthcare professional can be a physician, a nurse, a pharmacist, a coroner, or a psychologist Our next question is what do you mean by causality? Now in pharmacovigilance, what is causality? What is our suspect product and the adverse drug event? In these two relationships, we call causality. Now this question can come in some other form Like is there any convincing relationship between the drug or the event? Or did the drug actually cause the event? Asa करके भी questions आ सकते है Let's go to our ninth question, that is name some data elements in ICSR This answer is number one patient demographics, which is under age, gender, race and number two suspect product details In which there are drug, dosage, form, therapy date, therapy duration, everything is added here Now you can see, I have all the details on the screen, which are suspect products And this is some data elements of ICSR Now you can ask another question from this, what is ICSR full form? ICSR stands here So here I have also given the full form of ICSR full form here It should consist of precise and concise information about the source of this report This report came from where? Patient demographics, I had mentioned before, age, gender, race Then patient's medical history This patient's medical history, this patient's medical conditions were passed Concomitant medications, that is that this patient, which is a drug event With him and with him, he actually took some drugs Because it is possible that these two drug reactions are caused by the adverse event Next, suspect product details All the details that I have discussed before, in the next question And lastly, adverse event details This is all in orderly manner, we have to collect information in a narrative So here are some interview questions which will be really helpful for all those people who are currently preparing for pharmacovigilance interview But now this video is not finished, there is also another announcement The announcement is PG Academy is going to conduct the next episode with Sahil Siddiqui He is coming back to our channel So that he can help those people who want to go to the pharmacovigilance job Or who want to go to the pharmacovigilance job Or who want to go to the pharmacovigilance career Or who want to go to the starting point of their pharmacovigilance career So that their job will be smooth and easy to be easy for them And those people who have doubts or queries are clear in the pharmacovigilance sector This is why we are organizing this training course This course will be in a Zoom meeting session The time duration is now slightly flexible Because it can happen for a few hours That depends on the audience surely This course will be a pay whatever you want course This training course will not need to register for this training course If it is possible, please like our new Facebook page Link is down to the description box And if you like this video, please like it and share it with your friends Subscribe to the Pharmageek channel Thank you, Bye Bye